तो सबसे पहले मैंने इधर लिया हूँ है पीपी बिस्केट के पैकेट और ये 5 रुपे वाला है पैकेट है और मैं 4 पैकेट है पैकेट लिया हूँ तो आप लोग जाओ तो जादा ये काम भी ले सकते हूँ कोई दिक्कत नहीं है तो सबसे पहले मैं सारे पैकेट से बिस्केट को अलग करूँगे पैकेट से निकलके एक बावल में रख लूँगे तो सारे बिस्केट को मैं पैकेट से निकलके एक बावल में रख लिया फिर उसके बाद मैं इस बिस्केट को इस तरीका से टुकुडे करके एक ग्रेंडर में डाल दूँगी क्योंकि मेरा आज मैं हैपी हैपी बिस्केट को ग्रेंडर में बनाने वाली हूँ आइमन ग्रेंडर से केक बनाने वाली हूँ तो इसलिए मैं ग्रेंडर में डाल रही हूँ और इसको अच्छा खासा एक पेस्ट बना लूँगी तो और इसमें मैं एड़ कर रही हूँ तो बिस्केट का बैटर को मैं एक बावल में डाल दूँगी इस तरीका से और एक स्मूध बैटर बनके रेडी हूँ है अब इसमें मैं लिया हूँ और इनो का फिलिवर औरेंज फिलिवर का इनो लिया हूँ मैं और इसमें मैं एक चमच जैसा दूद एड़ किया और एड़ क एवेटर मेरा कम्प्लीट हो चुके हैं अब इसमें मैं केक्टिन को रेडी कर लूँगी तो इधर मैं नॉर्माल जो घर में हम लोग यूज करते हैं ना एलूमिनियम का बरतन वही वाला लिया हूँ तो अब इसमें मैं ओयल दे कि आच्छी तरह से ग्रीज कर लिए और मैं ही था रिफाइंड ऑयल यूज के रही हूं तो मैं ओयल दे करने दिक्क तरा सेब कर लिया है और इसके सबसे में एक पेपर केर लए तो उस पेपर को बीठा के मैं अच्छी तरह से बीठा के उसके ऊपर भी थोड़ा ओयल क्रीज कर दूंगे तो हमारा होममेट बटर पेपर तयार है और क्यक्टीन भी हमारा रेडी हो चुके है तो आप लोग देख सकते हो तो आप इसमें मैं जो के लिए बेटर बनाया थी ब अधर गयास में मैं 10 मिट पहले कड़ाई को बीठा के फ्री हीट कर लिया तो कड़े फ्री हीट हो चुके है अब इसमें मैं क्यक्टीन को बीठा के फिर धाग दूंगी और ढगके लगवक्त 30 मिट के लिए इसको ऐसे छोड़ दूंगी कूख होने के लिए और गयास के फ्ल केक बहुत आसानी से निकल जाएगा केटीन से तो इसके उपर एक प्लेट भीट है कि फिर इसको डी मॉल कर लूंगी इस तरीका से और उपर से थोड़ा टैप कर लूंगी और टैप करने से के बहुत यह असन तरीका से छोड़ गया और इसके उपर से हम बटर पेपर भी छ तो आज का वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट्स में बताना और अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक सेर कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूले और थेंक यू फूर वाचिंग माई वीडियो